ठाकुर जी के भक्त हो तो घबराओ मत, परेशान मत हो, डरो मत। यकीन मानना दोस्तों, आपकी हर परेशानी समय आने पर हल हो जाएगी। एक बार महादेव ने पूछा भगवान से, विष्णु जी से पूछा कि प्रभु, सारी दुनिया आपका ध्यान करती है, आप किसका ध्यान करते हैं? आप हमेशा ऐसे आँखें बंद करके ध्यान में रहते हैं। पता है प्रभु ने क्या जवाब दिया? प्रभु ने कहा कि मैं अपने भक्तों का ध्यान करता हूँ। तो यकीन मानना दोस्तों, जिस तरह से आप उसे पुकारते हैं, उससे कहीं ज़्यादा वो आपसे प्रेम करता है, वो आपको देखता है, हर क्षण पर उसकी नज़र होती है। मैं एक किस्सा सुनाता हूँ आपको स्वामी हरिदास जी का। इस किस्से को सुनिएगा, आपका विश्वास मज़बूत हो जाएगा। आपको पता लगेगा कि ईश्वर आपको किस तरह से प्यार करता है। स्वामी हरिदास जी निधिवन में, आप स्वामी हरिदास जी को जानते होंगे। स्वामी हरिदास जी ही वो हैं जिनकी वजह से आज हम Banke bihari के दर्शन करते हैं, Banke bihari से मिलते हैं। तो स्वामी हरिदास जी निधिवन में अपने ध्यान में लीन थे। स्वामी हरिदास जी से मिलने उन दिनों बहुत लोग आते थे, बहुत लोग उनके दर्शन करने आते थे, बहुत लोग उनसे मिलने आते थे, बहुत लोग कृष्ण की लीलाएँ उनसे सुनने आते थे, क्योंकि वो अनन्य भक्त थे कृष्ण के, अद्भुत प्रेम करते थे। वो इतना प्रेम करते थे कृष्ण से कि कृष्ण उनको रोज सुनने आते थे, राधा रानी उनको सुनने आती थी। कृष्ण बिना सुने चैन से बैठते ही नहीं थे, क्योंकि कृष्ण नटखट हैं, छलिया हैं, कृष्ण मनमोहक हैं, कृष्ण आपसे अद्भुत प्रेम करते हैं, तो तरह तरह से खेलते हैं आपके साथ। तो हुआ यूँ कि हरिदास जी अपने ध्यान में लीन थे। हरिदास जी से मिलने एक भक्त आए, वो भी कृष्ण से मिलने आए थे, वो भी कृष्ण की बातें सुनने आए थे। उन्होंने सोचा कि हरिदास जी के पास चलता हूं, हरिदास जी से आज बातें करूँगा। तो बड़े प्रेम से हरिदास जी के लिए एक इत्र की बोतल लेके आए थे। बोले कि हरिदास जी को दूँगा, हरिदास जी ठाकुर को समर्पित करेंगे और बड़ा अच्छा हो जाएगा। तो वो बड़े प्रेम से वो इत्र लेकर के हरिदास जी के पास पहुँचे। तो उन्होंने देखा कि हरिदास जी ध्यान में लीन है। हरिदास जी अपने ध्यान में ठाकुर जी को, राधा रानी को होली खेलते हुए देख रहे थे। ओहो, वो होली खेलते हुए देख रहे थे। तो हुआ यूँ कि इधर इस व्यक्ति ने उस इत्र की बोतल को हरिदास जी के पैरों में रख दिया कि अभी तो ध्यान में मैं छेड़ता नहीं हूँ, दूर बैठ जाता हूँ, जब उठेंगे तब बता दूँगा। इधर हरिदास जी होली खेलते हुए ठाकुर जी को राधा रानी को देख रहे हैं और ठाकुर जी ने रंग डाल दिए राधा रानी पर। और राधा रानी ने जब अपनी मटकी को देखा तो मटकी खाली थी। अब यहाँ हरिदास जी बड़े ध्यान से उनको देख रहे हैं और देख रहे हैं कि राधा रानी के पास रंग खत्म हो गया। हरिदास जी का वो हाथ जो है वो जमीन पर लगा और वो इत्र उनके हाथों में आया, उन्होंने वो इत्र गिरा दिया। हरिदास जी की आँखें बंद थी, वो इत्र गिरा दिया और वो इत्र सारा रेत में मिल गया, मट्टी में मिल गया। इधर जो आदमी बैठा था, जो इत्र लेके आया था, हरिदास जी के पास आया था कि ये इत्र दूँगा भगवान श्री कृष्ण को, हरिदास जी चढ़ा देंगे, वही देख करके छटपटा गया, नाराज हो गया। वो सोचा कि अरे मैं इत्र लेके आया था, हरिदास जी ने तो सारा इत्र गिरा दिया, परेशान हो गया।
बोला, ये क्या हुआ यार, मैं तो इत्र लेके आया था, इतना अच्छा खुशबू वाला। इधर हरिदास जी अपने ध्यान में और देख रहे हैं कि राधा रानी जिनकी मटकी में इन्होंने इत्र डाला है, ओ हो हो तो राधा रानी ने वो मटकी जो है वो ऐसे फेंकी कृष्ण पर और कृष्ण नहा लिए उसमें। अब जब ध्यान टूटा, हरिदास जी ने देखा कि कोई मिलने आया है, तो हरिदास जी बोले कि हाँ। तो वो आदमी बोला कि स्वामी जी, मैं ठाकुर जी के लिए इत्र लेकर आया था और ये इत्र देखिए आपने इसको गिरा दिया अपने ध्यान में और ये पूरा मट्टी में मिल गया, तो मैं ठाकुर जी के लिए लेके आया था। हरिदास जी बोले कि कोई बात नहीं, जाओ Banke bihari ke mandir में जाकर के ठाकुर जी के दर्शन करो, उसके बाद मेरे पास आना। दोस्तों, क्योंकि स्वामी जी जो बात कह देते थे वो सब मान लेते थे, सब सुनते थे स्वामी जी को। उसने कहा ठीक है स्वामी जी, मैं पहले Banke bihari के दर्शन करके आता हूं। वो आदमी Banke bihari ke mandir में गया और जैसे ही मंदिर में घुसा, आप यकीन मानना दोस्तों, वहां उस इत्र की महक इतनी महक रही थी, इतनी महक रही थी कि पूरे मंदिर में वो खुशबू जो है, वो खुशबू चारों तरफ ऐसे ऐसे महक रही थी। ये आदमी पागल हो गया, Banke bihari को देखकर पागल हो गया। Banke bihari इत्र में नहाए हुए थे, वो इतनी खुशबू थी। ये लौट के आया और हरिदास जी के पैरों में गिर गया और बोला, स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे नहीं पता था कि मेरा इत्र इस तरह ठाकुर जी के पास जाएगा। बोलो हरे कृष्ण। ठाकुर जी आपकी हर बात को सुनते हैं, आप यकीन मानना, जिस भाव से आप उन्हें भोग लगाते हैं, जिस भाव से उनसे बातें करते हैं, जिस भाव से अपनी इच्छा उनके सामने रखते हैं, या जिस भाव से आप उनसे प्रेम करते हैं, आप यकीन मानना आपका हर भाव उनके पास पहुंचता है। हर भाव को सुनते हैं, उतने ही प्रेम से सुनते हैं और आपको कई गुना प्यार वापस देते हैं। वो इत्र की बोतल इतनी सी थी, पूरा मंदिर महक गया, पूरी खुशबू चारों तरफ हो गई। आपका इतना सा भाव इतना हो जाता है ठाकुर के चरणों में जाने के बाद। तो अपने विश्वास को कभी कमजोर ना होने दें, भरोसा रखें, ठाकुर जी आपके पास हर पल हैं, हर क्षण है। बस अपने भाव में, अपने विश्वास में कभी भी किसी भी तरह का शंका ना आने दें। प्रेम से रहें, खुश रहें, मस्त रहें। हरे कृष्ण।